फ्रेंड्स, ऐसे कई विषय होते हैं या कई बार हमारे आसपास कुछ ऐसी घटनाएं घटती हैं जो हमें बहुत रोमांचित करती है। ufo या कहें udantashtari एक ऐसा ही विषय है जिसके बारे में सुनकर या जानकर लोग हमेशा से ही रोमांचित होते आए हैं। जी हाँ दोस्तों, आपका अंदाजा बिल्कुल सही है। आज हम ufo के बारे में ही बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल फास्ट यानी कि Facts, Assumptions and Stories में बहुत बहुत स्वागत है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। ufo यानी कि अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट, जिसे हम सभी साधारण भाषा में udantashtari भी कहते हैं, या आप ऐसा भी कह सकते हैं कि किसी अज्ञात वस्तु की हवाई घटना जिसे आसानी से समझाया नहीं जा सकता, और शायद यही वजह है कि यह विषय ज़्यादातर लोगों को रोमांचित करता है। इसी वजह से कई अलग-अलग देशों की सरकारों, प्राइवेट संस्थाओं द्वारा इसके ऊपर कई अध्ययन और जांच की गई है। अगर हम सिर्फ अमेरिका की ही बात करें तो अमेरिका ने 1940 में इस पर अध्ययन करना शुरू कर दिया। इसमें प्रोजेक्ट ग्रज, प्रोजेक्ट साइन और प्रोजेक्ट ब्लू बुक शामिल हैं। ufo शब्द ब्लू बुक प्रोजेक्ट के project head Edward J Ruppelt द्वारा इजाद किया गया। पहले ufo को फ्लाइंग सॉसर यानी कि udantashtari ही कहते थे। इसके अलावा ufo के ऊपर बनी फिल्मों ने भी इन्हें काफ़ी प्रचलित किया। तो आइए दोस्तों, आज हम अलग-अलग देशों में हुई ufo की कुछ घटनाओं के बारे में बात करते हैं। Chicago O'Hare, 7 नवंबर 2006 तकरीबन शाम के सवा चार बजे Chicago O'Hare इंटरनेशनल एयरपोर्ट के अधिकारियों को सूचना मिलती है कि धातु से बनी एक udantashtari को गेट सी सेवनटीन के ऊपर मंडराते हुए 12 एम्प्लॉयज, जिसमें पायलट और एयरलाइन मैनेजमेंट के लोग शामिल थे, द्वारा देखा गया। जिन लोगों ने udantashtari को देखा उनके अनुसार इसका व्यास तकरीबन 24 फीट था और इससे कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। इसे तकरीबन 5 मिनट तक देखा गया और बाद में यह बड़ी रफ्तार से बादलों को चीरता हुआ चला गया और अपने पीछे बादलों में नीले रंग का छेद छोड़ गया, जो बाद में अपने आप बंद हो गया। Stadio Artemi Franchi, Italy. Friends, most popular sports in the world 2021 power ranking के अनुसार फुटबॉल दुनिया का सबसे पसंदीदा स्पोर्ट्स है और दुनिया भर में 3.5 बिलियन लोग इस खेल को पसंद करते हैं। पर क्या आप जानते हैं कि aliens भी फुटबॉल पसंद करते हैं? जी हाँ दोस्तों, हमारी अगली घटना कुछ इसी तरफ इशारा करती है। जस्ट किडिंग फ्रेंड्स, हमारी अगली घटना इटली के Stadio Artemi Franchi football stadium की है। तारीख 27 अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन, इसी स्टेडियम में तकरीबन दस हजार लोग फुटबॉल मैच देख रहे थे, लेकिन आधे समय के बाद स्टेडियम में सन्नाटा छा गया। भीड़ में से गर्जना हुई। दर्शक मैच देखने के बजाय आसमान की तरफ देखने लगते हैं। खिलाड़ी भी मैच खेलना बंद कर देते हैं। रेफरी के रिपोर्ट के अनुसार खेल को निलंबित कर दिया गया था। सभी लोग आसमान की तरफ देख रहे थे। आसमान में उन्हें अंडे के आकार की कोई चीज दिखी जिसमें से सिल्वर की चमक आ रही थी। इंटरव्यू के दौरान वहां उपस्थित लोगों ने अपने आप को लकी माना कि उन्होंने ऐसा नज़ारा देखा। Aurora, Texas, 17 अप्रैल 1897। Aurora वासियों के अनुसार एक ufo विंडमिल, जो कि वहां के जज की प्रॉपर्टी थी, से टकराकर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। जो पायलट इस ufo को उड़ा रहा था उसकी मृत्यु हो गई थी। जब उसकी लाश को बाहर निकाला गया तो वह हमारी दुनिया के इंसानों जैसा नहीं था। उसकी लाश को विलियम रसेल नामक पादरी द्वारा ईसाई रीति रिवाजों के साथ कब्रिस्तान में दफना दिया गया और यह घटना अपने समय के सबसे चर्चित घटना बन गई। Hopewell Junction, जून 1983 की शाम को कुछ लोग आतिशबाजी कर रहे थे। जब वे दूसरे दौर की आतिशबाजी की तैयारी कर रहे थे तो उन्हें एक हमिंग साउंड सुनाई दी। उन्होंने आसमान में तेज रोशनी के समूह को एक आर्क की आकृति में देखा। थोड़ी देर में सब कुछ साफ नजर आने लगा। लोगों ने देखा कि आसमान में एक बड़ी डिस्क के समान कोई वस्तु मंडरा रही है, जिसका आकार 16 से 17 घरों की चौड़ाई के बराबर था। एक बात जिसने सभी को चकित किया कि यह डिस्क शांत उनके ऊपर मंडरा रही थी। फिर उसमें से कुछ हमिंग साउंड सुनाई दी। वह मुड़ी और बहुत तेज गति से वापस चली गई। जिस तरह दुनिया के अलग-अलग देशों में ufo देखे गए, उसी तरह हमारे भारत में भी कई जगहों पर ufo देखने की घटनाएं सामने आई, जिनमें से सबसे चर्चित है Delhi Flying Club, मार्च 15, 1951, सुबह दस बजकर बीस मिनट पर एक मुख्य हवाई इंजीनियर ने अपने दो सहयोगियों के साथ Delhi Flying Club हैंगर के पास उत्तर से दक्षिण तक आकाश में लगभग 4000 फीट की लंबाई में लगभग 700 फीट की ऊंचाई पर एक सफेद बादल देखा। बादल की लंबाई बढ़ी और उसके अंत में एक गोली के आकार की वस्तु जो लगभग 10 फीट लंबी थी दिखाई दी। चश्मदीद चिल्लाए और 17 से 20 लोग बाहर आए और उसे देखने लगे। इसकी गति ब्रिटिश वैम्पायर जेट की गति के लगभग तीन गुना ज्यादा बताई गई। कुल सात मिनट दिखने के बाद यह अदृश्य हो गई। प्रोजेक्ट ब्लू बुक ने इस घटना का मूल्यांकन अनआइडेंटिफाइड के रूप में किया।
इसके अलावा कई बार ऐसी खबरें भी सामने आती हैं कि यूएफओ में से कुछ aliens हमारी पृथ्वी से इंसानों और जानवरों का अपहरण करके ले जाते हैं और उन पर अपने एक्सपेरिमेंट करने के बाद उन्हें वापस पृथ्वी पर छोड़ जाते हैं। यूएफओ से जुड़ी घटनाओं के बारे में सभी के अपने विचार हो सकते हैं। 1980 में गर्ट हेल्ब और हाइनेक द्वारा शौकिया खगोल शास्त्री संघ के 1800 सदस्यों के सर्वे में पाया गया कि 24 प्रतिशत लोगों ने इस पर सवाल का जवाब हाँ में दिया है। क्या आपने कभी ऐसी वस्तु देखी है जिसने पहचान के आपके सबसे संपूर्ण प्रयासों का विरोध किया? इसके अलावा वैज्ञानिक भी इस तरफ प्रयासरत हैं। अगले कुछ वर्षों में हमारे पास अन्य सितारों यानी कि एक्सोप्लैनेट के आसपास के ग्रहों पर एलियन जीवन की खोज करने की तकनीक भी होगी। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप और यूरोपियन एक्सट्रीमली लार्ज टेलीस्कोप दोनों एक्सोप्लैनेट का विस्तार से विश्लेषण करेंगे और जीवन की खोज करेंगे। और शायद एक दिन ऐसा आ जाए जब इन सभी तरह के अंदेशों और कल्पनाओं पर विराम लग जाए। फ्रेंड्स, अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.